Hello friends, welcome back to my channel. Today our topic is how to register for online classes. काफ़ी मेरे स्टूडेंट काफ़ी स्टूडेंट्स अभी भी मैसेज कर रहे हैं कि Onlineclasses कैसे लें, तो मैं बताऊंगी। सबसे पहले हम एलिस पोर्टल पे जाएंगे, आप अपनी रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे। इफ़ इफ़ आपकी रजिस्ट्रेशन ऑटो नहीं हुई तो मास्टर्स डिग्री कोर्सेज जो जो है जिनमें इकनॉमिक्स भी आता है, उनको उनकी जो रजिस्ट्रेशन है वो ऑटोमेटिक हो रही है, उनको कोर्स चूज़ करने की कोई आ, कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका कोर्स नहीं है तो आप स्टैंडर्ड रजिस्ट्रेशन में जाएंगे, नेक्स्ट करेंगे। देन आपका जो डिग्री कोर्स है, सेकंड लेवल मास्टर्स है, सिंगल कोर्स है या five years single cycle degree है तो वहाँ पे जाएंगे, चूज़ करेंगे। नेक्स्ट करके आप यहाँ से अपना सब्जेक्ट देखेंगे और रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे क्लिक करके। बहुत ही इजी है, आप ये इजी तरीके से कर सकते हैं। जैसे अभी मैंने चूज़ किया, आप सेकंड लेवल मास्टर्स हम चूज़ कर रहे हैं, यहाँ अभी डिग्री कोर्स में जा रहे हैं। देखें ये सारे सब्जेक्ट्स कोर्सेज जो हैं अवेलेबल हैं, इनमें से जो आपका सब्जेक्ट हो आप उसे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं जो भी आपका सब्जेक्ट है। काफ़ी ऑप्शंस हैं, देखें social service science, geological sciences. So choose करने के बाद आप नेक्स्ट करते जाएंगे, आपकी रजिस्ट्रेशन जो है एलिस पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगी। देन हम मैट्रिकुलर नंबर पे जा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर, सीरियल नंबर जिसे कहते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है enrolment in master degree course, second level courses जो हैं उनको do not have to choose, उनको चूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटो रजिस्टर हो गए हैं, जिनमें से इकनॉमिक्स भी आता है। इकनॉमिक्स के काफ़ी स्टूडेंट मुझे मैसेज कर रहे थे कि हमारा जो कोर्स है वो हमें मिल नहीं रहा है, तो ये ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन उसकी हो जाती है एलिस पोर्टल पे। यहाँ पे आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट जाके ये मास्टर डिग्री कोर्सेज जो भी कोर्सेज हैं मैंने आपके, आप प्रोसीजर एंड टर्म जो हैं टर्म्स इनके पढ़ सकते हैं कि कैसे हमने रजिस्ट्रेशन करनी है। आ, ये रजिस्ट्रेशन के लिए सब कुछ लिखा हुआ है। अच्छा, ऑनलाइन कोर्सेज़ के लिए, ऑनलाइन लेक्चर्स के लिए आपने जो है इनरोलमेंट ज़रूरी नहीं है, सिर्फ आप एलिस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करके अपनी क्लासेस जो हैं वो ले सकते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी वो कैसे ले सकते हैं। यहाँ पे ऊपर लिखा भी हुआ है follow to online class classes that will be offered by the University Of Pisa in the first semester academic year 2001 to 2002।
It is not sufficient to register. तो ये सारा जो है प्रोसीजर लिखा हुआ है, कैसे आपने रजिस्ट्रेशन करनी है। वीडियो के एंड तक मैं आपको सब कुछ बता दूंगी वन बाय वन, कैसे कैसे आपने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करनी है। ये देखें लिखा हुआ रजिस्ट्रेशन के लिए आपने एलिस पोर्टल पे जाना है, जिस पे आपने अपनी पर्सनल एक फ़ोटो देना है जो रजिस्ट्रेशन लगा सकते हैं। अगर नहीं लग रही तो आप उनको ईमेल कर दें, जो वो खुद ही लगा देंगे। ओके, हम बैक जाते हैं। मास्टर्स डिग्री, ये सब कुछ जो है यूनिवर्सिटी पोर्टल पे ही आपको मिल जाएगा। हम वापस जाते हैं, हम आपको बताते हैं कि रजिस्ट्रेशन कैसे होगी। यहाँ पे हम आएंगे एलिस पोर्टल पे। अगेन आपको डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स देना है, अपना पासपोर्ट जो है वो है यहाँ पे देना है। उसके अलावा आपने फ़ोटो अपनी लगवानी लगानी है। लिस्ट ऑफ सर्टिफिकेट्स जो जो आपकी इनरोलमेंट्स वगैरह आएंगी ये इसी में आएंगी। इनरोलमेंट लेटर, अच्छा ये आपकी वेब मेल में जाएंगे, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक here, तो आप अपने डायरेक्ट डायरेक्ट अपनी, मैंने ये अपनी ओपन की है, इसमें सारी मेरी ईमेल्स हैं, जो जो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल ईमेल होती है वो यही है। ये एलिस पोर्टल के थ्रू भी आप खोल सकते हैं, वहीं पे ऊपर लिखा है web mail, university web mail, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये यूनिवर्सिटी वेब मेल आ जाएगी। ये मेरी है, ये आप देख सकते हैं जो मैंने वहीं से एलिस पोर्टल से ही ओपन की है। अगेन मैं वहीं जा रही हूँ आपको onlineclasses का बताने। तो ऑनलाइन लेसन गाइड, ये गाइडेंस जो है वो आपको मिल जाएगी, आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मेरे मोबाइल में है वो ऑप्शन नहीं आ रहा, इसलिए मुझे कंप्यूटर में खोलना पड़ेगा। आगे जो भी लेक्चर में आगे बता रही हूँ कि कहाँ से रजिस्ट्रेशन होगी वो वहीं से मैं आपको आ, अपने लैपटॉप खोल के वहीं से आपको आगे बताती हूँ, क्योंकि यहाँ पे मेरे ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन हुई हुई है तो मेरे मोबाइल में सारी एप्लीकेशंस हैं वो वहीं से खुल रही हैं, वो आपको समझ नहीं आएगा। मैं कंप्यूटर में आपको बता रही हूँ ताकि आपको इजीली सारे। जी हम आ गए हैं अपने लैपटॉप से ऑनलाइन। यहाँ पे लिखा हुआ bachelor and master degree course है, तो ऑनलाइन लेसन लेना है, यहाँ पे क्लिक करें। ये देखें यहाँ पे क्लिक किया आपने। अब लेसन्स और एग्ज़ाम्स के बारे में ये सारे सॉफ्टवेयर जो आपने डाउनलोड करने हैं ऑनलाइन लेसन्स के लिए, ये सारे इसमें रखे हुए हैं। ऑनलाइन लेसन के लिए आपने क्या करना है, ये देखें गाइडेंस दी हुई है कि ई लर्निंग वेबसाइट जो है, ये जो ई लर्निंग एप्लीकेशन है इसको अगर आप ओपन करेंगे।
तो इसमें आपके लेसन्स, जो भी लेक्चर्स होंगे उनमें सारी आपकी डेटा पड़ी होगी कि यहाँ पे ये देखें, ये एप्लीकेशन भी है अलग से, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं या यहीं पे खोल सकते हैं अपना अकाउंट। क्लिक करते जाएंगे, आपके यूनिवर्सिटी के जो एलिस पोर्टल का अकाउंट यूज़र नेम और पासवर्ड है, वहीं से वही वही same password and user name आपको ओपन करना होगा और देते जाएंगे और आपकी सारी एप्लीकेशंस जो हैं वो बनती जाएंगी। ये ये है आपका मॉड्यूल जिसे कहते हैं और ई लर्निंग वेबसाइट। यहाँ पे आप लिखा हुआ है आपने कैसे रजिस्ट्रेशन करनी है। ये है रजिस्ट्रेशन, ये लिस्ट पोर्टल की रजिस्ट्रेशन आपने कर दी है। उसके बाद आपने नीचे आए, हम टूल्स एंड सॉफ्टवेयर्स पे जाते हैं ताकि आपको पता चले कि कौन से सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने हैं जिससे आप अपनी जी ये देखें ईमेल बॉक्स, आपने अपनी ईमेल बॉक्स बनानी है कि यूनिवर्सिटी की ईमेल यहीं पे बन सकती है। ये देखें अवेलेबल फॉर द एनरोलमेंट, आप ऑनलाइन लेसन ले सकते हैं और ये एप्लीकेशंस डाउनलोड कर सकते हैं। ईमेल में जाएं, मैं न्यू टैब में खोल रही हूँ ताकि आपको इजीली समझ आ जाए। जी ये देखें, ये है आपका ईमेल। यहाँ पे आके आप अपनी ईमेल रजिस्टर करेंगे। एलिस पोर्टल का सेम जो है वो डेटा यहीं पे पुट करेंगे और आपकी ईमेल एड्रेस बन जाएगी। फिर यूनिवर्सिटी आपको डायरेक्ट वहीं पे, यूनिवर्सिटी की जो भी ईमेल्स होंगी वो डायरेक्ट वहीं पे आपको आएंगी। कैसे सेट करनी है इसमें सारा लिखा हुआ है, बस आप एलिस पोर्टल वाला ए, अपना डेटा देंगे वो सेम यहीं पे और यूनिवर्सिटी की वेबसाइट आपको डायरेक्ट खुल जाएगी। जी उसके बाद हम ऑफिस 365 पे जाएंगे। ये ऑफिस बनेगी, उसमें सारी आपकी एप्लीकेशंस आ जाएंगी और ये ओपन करेंगे आप। ओपन करने के बाद आपको ये क्रिएट करनी है, यहीं पे वेबसाइट दी हुई है यूनिवर्सिटी की जो ईमेल बनी है आपकी, वही पुट करके आप अपनी ऑफिस बना सकते हैं। तो बहुत ही इजी है, आप इजीली अपनी बना सकते हैं ऑफिस। उसमें जो जो लिखा है बस एलिस पोर्टल वाला अपने यूज़र नेम एंड पासवर्ड देना है। तो अब हम आगे जाते हैं। यहाँ पे ये सारे सॉफ्टवेयर दिए हुए हैं। तो हम तक हम मैं आपको दिखाती हूँ आगे कि ऑफिस जो है वो 360 कैसे होगी। ये देखें, ये ऑफिस है, ये सारी इसमें एप्लीकेशंस दी हुई हैं, टीम भी है आपकी और ऑल एप्लीकेशंस हैं। ये देखें, यहाँ से आप टीम डाउनलोड करेंगे और वहीं पे आपके ऑनलाइन लेक्चर्स होंगे। ये सारे जो है एप्लीकेशंस हैं।
माइक्रोसॉफ्ट के एक्सेल, फॉर्म्स, लीड्स, यूनिवर्सिटी के सारी डेटा आपके इसी में आ जाएगी। लेक्चर्स जो है यहाँ पे रिकॉर्डिंग्स भी होती हैं, ऑनलाइन लेक्चर्स होते हैं। जो प्रेजेंट में लेक्चर ले, लेते हैं स्टूडेंट्स वो वहीं बैठ के भी लेते हैं और वही सेम आप ऑनलाइन ले रहे होते हैं। सेम वहीं पे रिकॉर्डिंग हो रही होती है, ऑनलाइन लेक्चर्स भी वहीं क्लास में हो रहा होता है, सेम होता है, कोई रिकॉर्डिंग्स नहीं होती पहले से। ऑनलाइन लेक्चर्स बिल्कुल लाइव होती है। ये सारे देखें, ये स्क्रीन पे देख सकते हैं। मोबाइल थोड़ा टेढ़ा हो गया है लेकिन आप फिर भी देख सकते हैं। टेढ़े मोबाइल के साथ भी ये सारे जो हैं मेरे पीडीएफ में ये सारे डॉक्यूमेंटेशन पड़ी हुई है यूनिवर्सिटी की। ये ईमेल मैंने खोल दी अपनी, यहाँ ईमेल में देख सकते हैं। आगे हम जाते हैं, ये ईमेल बॉक्स एप्लीकेशंस टीम में जाएंगे आप यहीं पे ऑनलाइन लेक्चर्स के लिए जो न्यू स्टूडेंट्स हैं। देखें मैं टीम खोल रही हूँ। और गूगल मीट पे भी होती है onlineclasses, पर बहुत कम। जो हमारे लास्ट टाइम लेक्चर्स हुए थे वो टीम माइक्रोसॉफ्ट टीम प्लेटफॉर्म पे ही हुए थे। यहाँ पे आप जाएंगे और एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे। अगर डाउनलोड नहीं करनी तो वेबसाइट से यहीं डायरेक्ट भी आप देख सकते हैं। ये मैंने अपनी दिखा दी है, मैंने अपनी एप्लीकेशन मेरे ऑलरेडी डाउनलोडेड है तो मैंने वहीं खोली है। ये देखें, ये मेरे सब्जेक्ट्स हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स जो हमने लिए हैं, ये सारे सब्जेक्ट्स हैं। ये उसके वन, एक वन बाय वन में एक, एक सब्जेक्ट खोलूँगी। यहाँ पे आप अपने सब्जेक्ट का जो कोड है वो देख के यहाँ पे इंटर करेंगे कोड, वो लेक्चर वो जो है सब्जेक्ट आ जाएगा और आप सब्जेक्ट खोलेंगे और उसमें आपकी अपनी आप, आप, आप खुद को ऐड करेंगे। जो पर्सनल आपका अकाउंट है वो ऐड हो जाएगा।
अब देखें कि हमने कोड कैसे, सब्जेक्ट का कोड कैसे फाइंड करना है।
फिर जैसे ही ऑनलाइन लेक्चर स्टार्ट होगा आपको जो है नोटिफिकेशन आ जाएगी।
आप जाएंगे इज़ामी, इज़ामी एग्ज़ाम पोर्टल पे, वहीं ऑनलाइन लेक्चर्स पे ही लिखा हुआ है, वहाँ जाएंगे, अपना डिग्री कोर्स यहाँ पे ओपन करके न्यू रजिस्ट्रेशन क्लिक करेंगे। न्यू रजिस्ट्रेशन के बाद अपना अपना डिग्री कोर्स सिलेक्ट करेंगे। डिग्री कोर्स में ये देखें मैंने कोर्स सेलेक्ट की, ये सारे मेरे कोर्सेज आ गए। मैंने इकोनॉमिक्स मास्टर्स लिखा तो this is the courses for economics masters. तो in the left side there is a, uh, coded and subjects, ये टीचर्स के नाम भी लिखे हुए हैं, प्रोफेसर्स के नाम भी लिखे हुए हैं, ये आपके कोड भी लिखे हुए हैं। सारी डेटा आपको यहीं से मिल जाएगी कि इवन आपको ये भी पता चल जाएगा ये जो आपका एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन होगा, रिटन होगा, ओरल होगा, जो भी होगा यहीं पे लिखा हुआ, डेट्स भी दी हुई हैं यहाँ पे। ये एग्ज़ाम पोर्टल है, यहाँ पे आपकी एग्ज़ाम की रजिस्ट्रेशंस होती हैं। जब ये एग्ज़ाम होंगे, कहाँ होंगे, कैसे होंगे, उनकी पूरी डेटा और रजिस्ट्रेशन कैसे होगी वो भी यहीं पे आपको सब्सक्राइब करना होगा एग्ज़ाम जब आपको देना है। ये यहीं पे आप जो भी आपका कोर्स है आप यहाँ पे लिख के डिग्री कोर्स और सर्च करेंगे, आपके सारे कोर्सेज आ जाएंगे। यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं और टीम प्लेटफॉर्म से डायरेक्ट भी आप सर्च कर सकते हैं। वहीं पे आप सर्च करेंगे अपने कोर्सेज, वो वहीं पे भी मिल सकते हैं और यहाँ पे भी आपको मिल जाएंगे। बहुत इजी है सर्च करना, बस आप टीम प्लेटफॉर्म में जाएंगे, अपनी डेटा लिखेंगे और अगर वहाँ से समझ नहीं आ रहा तो यहीं से आप सर्च करेंगे अपने कोर्सेज़। ये देखें मुख्तलिफ कोर्सेज़ आ गए हैं, मैंने दूसरे कोर्सेज़ भी सर्च किए हैं, मास्टर्स के जो भी हैं ये सारे कोर्सेज़ आ गए हैं। इनमें से जो आपका कोर्स है आपको उसको सिलेक्ट करेंगे और वो आ जाएगा।
ये मैंने रेंडमली सिलेक्ट किए हैं कुछ कोर्सेज़ जो भी आ रहे हैं, मैं नाम लिख रही हूँ, जो जो सब्जेक्ट्स आ रहे हैं आप देख सकते हैं। ये देखें बहुत सारे कोर्सेज़ आ गए हैं। आप इसे अपने कोर्सेज़ फाइंड करेंगे, इनको क्लिक करेंगे, आपको डायरेक्ट जो है वो लिंक आ जाएगा कि टीम पे आपने इसको जो है ऐड करना है, वो सब्जेक्ट आपका ऐड हो जाएगा। जो जो सब्जेक्ट्स हैं आप फर्स्ट ईयर में अभी जो कोर्सेज़ हैं आपको, अच्छा कोर्स का कैसे पता चलेगा? कोर्स का आपको पता चलेगा एलिस पोर्टल पे। एलिस पोर्टल पे स्टडी प्लान है, स्टडी प्लान आप खोलेंगे वहाँ पे आपका कोर्स लिखा होगा और स्टडी प्लान भी वहीं पे बनेगा। स्टडी प्लान बना के फिर आपके यहाँ पे चूज़ करेंगे कोर्सेज़, या टीम प्लेटफॉर्म पे भी चूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं। ये देखें मुख्तलिफ कोर्सेज़ हैं जो मैंने आपको यहाँ पोर्टल पे दिखाए हैं, एग्ज़ाम पोर्टल पे। ये देखें, ये देख सकते हैं कितने हर कोर्स आपको यहीं पे हर सब्जेक्ट आपको मिल जाएगा। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें ये सारे कोर्सेज़ हैं, ये सारे courses human resource development, theory, financial, technological, management, ये सब कोर्सेज़ हैं। अच्छा, आप किसी भी एक को सिलेक्ट करेंगे, इसमें से हम सिलेक्ट करते हैं
ये ह्यूमन रिसोर्सेज डेवलपमेंट को ये देखें, ये लिखा हुआ है कि माइक्रोसॉफ्ट टीम पे आप ऐड करना है। इसको क्लिक करेंगे, आपकी माइक्रोसॉफ्ट टीम प्लेटफॉर्म पे ये सब्जेक्ट ऐड हो जाएगा। देन आप इजीली ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं। मेरे पास एप्लीकेशन डाउनलोड है तभी ओपन नहीं हो रहा, तो मैं ऐड नहीं कर सकती क्योंकि ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है। ये जस्ट आपको बता रही हूँ, अगर मैं क्लिक करती तो ये मेरा ऐड हो जाता। आपने अगर आपका सब्जेक्ट है तो आप क्लिक कर सकते हैं। तो आज का हमारा वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। आई होप आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और जो भी अगला आपको प्रॉब्लम हो कोई।